हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं Bihar University BA part third Hindi honours paper 8। यह है Premchand से लिया गया क्वेश्चन है, जो वीवीआई टॉप 10 क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सेशन है 2021-24। आज चलिए दोस्तों, अब हम लोग शुरू करें क्वेश्चन। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जो कि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। पहला क्वेश्चन, सेवा सदन के आधार पर सुमन अथवा गजाधर अथवा पद्म सिंह शर्मा का चरित्र चित्रण करें अथवा उपन्यास कला की दृष्टि से सेवा सदन की समीक्षा सेवा सदन की समीक्षा करें। दूसरा क्वेश्चन है, Premchand की पूस की रात अथवा ठाकुर का कुआं अथवा नशा शीर्षक कहानी की समीक्षा करें। तीसरा क्वेश्चन है, बड़े भाई साहब कहानी की अंतर्वस्तु पर प्रकाश डालें अथवा हिंदी कहानी के विकास में Premchand के योगदान का मूल्यांकन करें। चौथा क्वेश्चन है, Premchand के आदर्शोन्मुख यथार्थवाद संबंधी विचारों को स्पष्ट करें अथवा मानव चरित्र पर प्रकाश डालना, मानव चरित्र पर प्रकाश डालना और उसके रहस्यों को खोलना कि उपन्यास का मूल तत्व है, Premchand के इस कथन की समीक्षा करें। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित अवतरणों में से किन्हीं चार की सप्रसंग व्याख्या करें। क नंबर का क्वेश्चन है, बूढ़े बच्चे हामिद ने बूढ़े हामिद का पार्ट खेला था, बुढ़िया अमीना बालकी बालिका अमीना बन गई। बच्चे हामिद ने बूढ़े हामिद का पार्ट खेला था, बुढ़िया अमीना बालिका अमीना बन गई। ख नंबर है, स्त्रियों को अगर ईश्वर सुंदरता दे तो धन से वंचित न रखे, धनहीन सुंदर चतुर स्त्री पर दुर्व्यसन का मंत्र शीघ्र ही चल जाता है। ग नंबर है, रूखी रोटियां चांदी के थाल में परोसी जाए तो भी पूड़ियां न हो जाएगी।
घ नंबर है, हमारा चरित्र कितना भी दृढ़ हो उस पर संगति का असर अवश्य होता है। अंघ नंबर का क्वेश्चन है, सबसे उत्तम कहानी वह होती है जिसका आधार किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर हो। च नंबर का क्वेश्चन है, कला का रहस्य भ्रांति है जिस पर यथार्थ का आवरण पड़ा हो। छह नंबर क्वेश्चन है, जिनका निरादर होना चाहिए उनका आदर होते देखकर मेरे हृदय में कुवासनाएं उठने लगती है। ज नंबर का क्वेश्चन है, कल्पना कुछ भी हो, कल्पना कुछ भी हो, कल्पना ही है, वह यथार्थ का स्थान नहीं ले सकती। भविष्य उन्हीं उपन्यासों का है जो अनुभूति पर खड़े हों। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें कि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।